कल्यूगे संग शक्ति अगर आप कुछ भी करने का सोचते हैं और आपके पास कुछ रास्ता ही नहीं दिखता है कि मैं कैसे करूं मैं यह चीज कैसे अचीव करूं उन लोगों के भीड में घुज जाओ जो वो कर रहे हैं आप अपने आपको कर जाओं यह ऐसा पारफुल टेक जो चाहे वो कर सकते हो जो आप आदत बनाना चाहे वो बना सकते हो लेकिन यह काम कैसे करता है। इसका क्या इंपोर्टेंट्स है इसके बारे में जानेंगे आज हमारे साथ Pooja Didi है Pooja Didi जब आप लास्ट टाइम आये थे तब से लेकर अब तक हम लोग यह सेशन with grace of master without a single day fail, we have done it daily and daily कर रहे हैं इसका एक purpose यह है कि हम लोग ज़ादा से ज़ादा लोगों तक पहुँचे, जहां तक कोई भी नहीं पहुँच पा रहा है, वहाँ पर internet है, internet के थुरू हो connected हो जाए, इस parts से, and और एक purpose यह है कि उनके चहरे पर smile आजाए, उनकी life celebration बन जाए, और वो दूसरे के जीवन में धेर सारी खुशिया लेके आए, यही गुरुदेव का विजन है, गुरुदेव के विजन को अपना mission बना लिया है और इसी को लेके आगे बढ़ रहे, and as you know, की बहुत informal sessions होते हैं, yeah, and आपको भी मैं introduce करना चाहूंगा गुरुप के आगे, so talking about her, she is an accountant by profession based at Odisha, India, she is associated with Art of Living since 2007, she is a Yes Plus happiness wellness program teacher and has been conducting Art of Living program since 9 years सबसे पहला सवाल है, बहुत जन है जो laziness के वज़े से या फिर जो एक होती है कि उनको वो एक trigger नहीं मिल पारा कुछ करने का, करना तो बहुत कुछ चाहते हैं, mind में हैं लेकिन कैसे करें, वो नहीं समझ में आ रहा, तो उसके लिए आप जिदी बताईए कैसे कर सकते हैं, yes जी, okay तो पहले तो, welcome everyone to the session and thank you Abhishek जी once again for inviting me तो आज का जो topic है और अभी Abhishek जी जो मुझे question कर रहे थे कि बहुत बार हम बहुत कुछ करना चाहते हैं, पर हम doubt करते हैं, या तो हम sure नहीं होते हैं अपनी capabilities के बारे में, हमें डर होता है कि लोग क्या कहेंगे, मैं यह अचीव कर पाऊंगा, या कर पाऊंगा, कर पाऊंगी या नहीं तो यह हम सब के साथ होता है और यह बहुत natural है, तो अगर मैं अपने personal life के बारे में बताऊं तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ था जब 2007 में मैंने सबसे पहले बार art of living का course किया था yes course, जिसको अभी हम वेधर योगा बोलते हैं तो I very clearly remember teacher ने मुझे बुलाया था और सब के सामने एक topic दिया था जिसमें मुझे कुछ 2-3 line बोलने थे and I was completely blank मतलब एक line बोलने के बाद I was numb, मैं literally shiver कर रहे थी कि मैं क्या बोली I was so nervous at that time तो वो 2007 की बात है और आज देखे 2022 में मैं आप सब के सामने बैठी हूँ Zoom में आज हम session कर रहे हैं पिछले 9 साल से मैं courses कर वा रहे हूँ तो एक shift, एक transformation मैंने खुद के personal life में ही ये experience किया मैं हमेशा as a kid खुद भी बहुत introvert थी बहुत shy किसम की बहुत श्योर ने थी अपनी capabilities, अपनी caliber के बारे बी तो जब मैंने course किया मैं सुदर्शन क्रिया तो करने लग गई उसका मुझे बहुत benefit मिला लेकिन it was the time जब मैंने एक group के साथ connect किया जब मैं सचसंस में जाने लगी जब मैं सेवा में जुड़ी जब मुझे group energy का experience वाना that was the time when I started opening up मैं खुलने लगी अपने comfort zone से धीरे धीरे बाहर आने लगी और अपने capabilities को और expand करने लगी और समझने लगी तो यह जो group का जो energy था ना उससे मुझे बहुत मदद मिला मेरे जीवन में अपने potential को और समझने का और realize करने का क्योंकि अकेले I believe individually हम सब बहुत unique है ना अकेले हम बहुत talented भी होते हैं unique भी है और हम सब में unique capabilities है पर जब हम group में आ जाते हैं तो हमारी शक्तियां मिल जाते हैं तो multiple ideas, multiple expressions, multiple opinions जब हमें मिलते हैं तो हम एक ही काम को और बहतर तरीकी से नए dimension से करने का एक हमें experience मिलते और अनुभर होता है तो मुझे भी मेरे last 15 years में जो मेरा experience रहा group में काम करते करते इतने सारे potential या इतने skill मुझ में पहले थे जो मुझे पता ही नहीं था वो मुझे realize हो रहे लगा जब हम एक team में एक group में काम करते हैं तो group energy is the key एक संघा में जब हम काम करते हैं न सही correct कपरी में तो हमारे खुद के skills भी grow करते हैं और हमें बहुत नया perspective देना है विशेक मेरे साथ तो personally यह हुआ है मेरे पूरे बच्पन से लेके अभी तक मेरा यह जर्णी यही रहा है तो कई बार दीदी कैसा होता है कि जब हम लोग बात करते हैं संघा की तो आपस में लोग कई बार फस जाते हैं higher goal को भूल जाते हैं अरे यह ऐसे हैं इन्होंने मुझे ऐसा बोला यह अच्छा नहीं कर रहे हैं पर आपस में लोग फस जाते हैं उससे कैसे बाहर निकिए तो कि ग्रूप में ना बहुत अलग अलग तरीके की लोग होते हैं जब हम साथ में काम करते हैं और जब हम किसी पी पर्टिकुलर सिटुवेशन या इवेंट को देखे तो जज्जमेंट्स आना बहुत ना बहुत नाचरल है येस हम सब के साथ होता है और क्योंकि हम सब इत सब्सक्राइब होते हैं तो हर किसी की अलग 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 ओपीनियन के वज़े से एक टीम में काम करना हमेशा इजी भी नहीं होता तो इस इट रिक्वाइट स्किल टू वर्क स्किल्फुली इन टीम तो ग्रूप में बहुत बार ऐसा क्या होता है कि हम किसी परपस से आते है हमें कुछ अच्छा एक्स्पीरेंस होता है पर फिर हम खो जाते हैं वो फिजल आूट हो जाते हैं एक्सके वज़ेसे हमारे एनरजी में फर्क पढ़ रहा है we are seeing enthusiasm, dynamism in action, happiness, joy and expression of life is there, तो वो हमारे लिए सही कमपनी है। और अगर हम जिस ग्रूप के साथ हैं, उसके वज़े से हमारे एनरजी लो हो रहे हैं। नेगेटिव एमोशन बढ़ रहे हैं, गुस्सा, चरचड़ापन, जेलिसी, ग्रीड अगर ये बढ़ रहा है, तो आप समझ जाए कि वो कमपनी आपके लिए सही कमपनी नहीं है। तो सबसे पहला चीज तो यह है कि आइडेंटिफाइ करना कि हम किस कमपनी में हैं। वो अगर आइडेंटिफाइ कर लेते हैं, तो फिर आगे का रास्ता बहुत इसी हो जाता है। और फिर एक बार रियलाइज कर लिया कि ये कमपनी है सही है या गलत, तो फिर उस डारेक्शन से हम हटकते देना। फिर वो इसी हो जाता है हमारी। जब सेवा के लिए निकलते हैं, तो हम देखते हैं, जब ग्रूप सेवा कर रही है, तो हम भी सेवा कर रहे है। लेकिन कभी ग्रूप में से जो हमारे 3-4 important members बिजी हो गए, तो हमें लगता है कि छोड़ो मैं अकेले क्या करूँ, जब इन लोग आएंगे तो हम लोग जुड़े के अच्छे से करेंगे। तो लोगों कई बार लगता है कि मैं अकेले कुछ नहीं कर पाता हूँ, मुझे हर वक्त ग्रूप में ही करने का वो रहता है। वो उससे हम कैसे बचले हैं। मतलब sorry, फिरसे repeat करेगा। जैसे कि कई बार ऐसा होता है जो हम लोग सेवा करते हैं। तो हम जब ग्रूप मिलेगा तो ही सेवा करेंगे। जब वो सारी चीज़े होगी तो ही हम कॉल करेंगे वो करेंगे। जब जैसे ग्रूप के जो important members हैं। अगर वो कहीं busy हो गए तो हम लोग सेवा भी छोड़ देते हैं। तो उस time में कैसे हम तो देखना चाहिए। क्योंकि फिर ऐसा हो जाता है। यह मैं कुछ दिन पहले का बताऊंगा यह एक example कि एक मेरे volunteer में मेरे पास कुछ calls भी आते रहते हैं। तो बोलते ही कि में ग्रूप में ग्रूप साधना करते हैं हम लोग तो उसके आन में बोला कி अच्छा बड़ी हांάλ आप लेकि कही कैसा में धूंफा और जब जब वह होता है तब मैं करती हो müsste उनने बोला कि जब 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 वह पासना होता है तब तो उनको ग्रूप की इतनी आदत हो गई है कि बिना गुरूप के फिर वो हो जाता है उनको कि अरे कैसे क्या होगा उससे कैसे बचे तो यह एक बहुत स्किल्फुल चीज है कि हम गुरूप में कर लेते हैं फिर अकेले करने में आलस आ जाता है यह बहुत बार होता है कि जब हम participants को बुलाते हैं तो बादा नहीं फसन है अगर अगर प्राक्टिस से ही आपका वो शिफ्ट आ रहा है यह आपको स्टार्ट हो रहे तो पो स्टार्ट करें और एक बार आपको एक ग्लिम्स एक एक्स्पीडेंस मिल जाता है ना किसी चीज का तो अगर आप उस चीज से डिसकनेक्ट भी होते हो कदम वापस आ सकते हैं पुरा जीरो तक भी आ सकते वर कभी वापस नेगेटिव नहीं जा सकते तो जो भी होगा बैक्टु स्क्वेर वन ही पहुंचेंगे कभी उसे बैकवर्ड नेगेटिव नहीं जाने जो अगर अखेले करने में वह आलस आ भी रहा है तो कोई बात नहीं वह गिल्ट लाने के जगह यू कि अगें स्टार्ट फिर से आप स्टार्ट करें और यू विल डेफिनिटली कांडिन यह सब के साथ होता है कि यह जर्णी ही ऐसी है हमारी कि हम कनेक्ट होते हैं डिसकनेक्ट होते हैं आते जाते रहते हैं पर कभी पूरा डिसोसियेट हम भी क्योंकि एक पर वो अल्टिमेट ब्लिस का जो एक्स्पीरिंस मिल जाता है न हमें लाइप में तो हम जाहे जितना भी इधर उदर भाग जाए हम वापस आते ही हैं और मैंने देखा है लोग 10-10 साल पहले 20-20 साल पहले उन्होंने कोर्स किया था फिर वो इस इसकनेक्ट हो गए जब कर देख साल तो हम देखते हैं हम कोई काम कर रहे सेवा कर रहे और हमारे जो ग्रूप के टीचर है में वो हमें कई बार अनौलेज्ट नहीं करते हें हमें उसाओ का बहुत दुख होता है कि मैंने भी तो सेवा किया था मेरे बारे में बोला नहीं सब के सामने खड़े हो कि उनका नाम मेरा छूट गया तो इस वज़े से वह पाथ ही छोड़ देता है यह बाकी हर जगा भी होता है लेकि इस वक्त कैसे ध्यान रतना चाहिए क्योंकि ग्रूप छोड़ने का सबसे आछे लीडर की व्यवह होती है कि वो हर किसी को साथ में जोड की पूरे ग्रूप को साथ में लेकर करके चले तो यह लीडर की भी dx है औं Джo ग्रूप से ceभाने मैंबड रहता है कुछ टाइम में आप जाते हैं आपको बहुत अच्छा लगता है पर फिर वह एनर्जी फट से नीचे भी आ जाते हैं तो बहुत लॉंग रन तक कंडिन्यू नहीं कर पाते हैं अगर आप जैन्मिनली उस प्रसेस में इंवाल है और आप सच में सही इंटेंशन के आप डिमांड करने लगते हो तो आप देखोगे कि फिर ही आपको आगे लेकर के नहीं जाता है आपको और नीचे लेकर के जाता है बहुत शॉट लिव्ट हैं ये सब इस्पीरिंस इस इस सम्टाइम आइट अमेज़ क्योंकि आर्ट आफ लिविंग में इतने तरह के लोग हैं तो मैं आपसे जाना चाहूंगा वें यू सी गुरुदेव एज लीडर क्या आप ऐसे ट्रेट्स देखते हो कि वो सब को साथ में कैसे बनाए रखते हैं विकॉज सब की विचार धार हालाग और ये एज़ टीम लीड या फिर कोई भी जो हैं जो कुछ और्गनाइज कर हैं जिन में बहुत अलग-अलग विचार है कभी कुछ क्लैशेज है कुछ क्या है तो में तो क्लैशेज से जादा बोलूगा कि ग्रुप की एनर्जी मेंटेन करके कैसे रखना है ये मेरे भी एक प्रॉब्लम आई थी जब मैंने सूरे नमस्कार का चैलेंज स्टार्ट किया है कि जुड़े हैं पचास साथ ग्रुप मैं तो कैसे कुछ देदी आप मुझे कुछ सीक्रेट शेयर करोगे कि जादा से जादा लोगों को उनकी एनर्जी लेवल मेंटेन करके रखें बड़े ग्रुप को संभाल के रखें मेरे लिए एक चैलेंज लगता है कभी तो एक बड़े ग्रुप को साथ में लेकर के चलने के लिए गुरुदेव दिखे सबसे बेस्ट एग्जामपल है 156 कंट्रीज में आज आज आट ओफ लिविंग कर रहे हैं इतने हमारे सेंटर्स हैं अब सोची इतने लोग इतने ओपीनियन सबके इतने काम करने के तरीके तो अब इमाजिन करें कि गुरुदेव डेली वेसिस में लोगों के कितने कंफिक्ट को रिजॉल्फ करते होगा इतने कंप्लेंस उनके पास रोज आते हैं कभी टीचर्स और वॉलंटीर्स की बीच में अनबन है कभी टीचर्स टीचर्स की बीच में अनबन है कभी सेंटर् पॉलिटिक्स ना बहुत नैचुरल है कोई भी ऑर्गनाइजेशन में होना ऐसा नहीं है कि आर्ट उप लिविंग स्पिरिच्वल और इसेशन है तो यहां पॉलिटिक्स नहीं होगा यहां कंफिक नहीं होगा इन फैक्ट रिमेंबर गुरुदेव ने बार कहा था कि मैं भेड़ बक्रियों को एकठा नहीं कर ला हूँ यह एक जू है ठीक है तो यहां पे हर तरह की जानवर है यहां पे भेड़ भी है बक्री भी है तोता भी है शेर भी है रैबिट भी है तो हर किसी के युनीक है इगो डिजॉल हो जाने जिसे मैं खुद अगर अपने एक्स्पींस शेर करूं इतने साल में हम जिसने भी टीम में हमने कूर्स और घट बहुत मर ऐसा मेरे साब दी हुआ कि मेरा कुछ और पीनियन था बाकी लोगों का टीम में कुछ और उपीनियन था लेकिन क्योंकि हम तो मैंने देखा कि हमारे इगो डिजॉल्व होने लगा तो यह तो सबसे पहले चीज़ है कि किस परपस के लिए आप सब जुड़े हैं और दूसरा आपका लीडर कैसा है तो लीडर अगर सही हो वो करेक्ट गाइड कर रहा है तो वो पुरी टीम को साथ में लेकर के चलता है हर किसी के अच्छी चीजों को अच्छी चीज़ों करता है और अगर उसको किसी में कुछ नेगटिव बाते लगती भी है तो भी वो उसको बहुत स्किलफुली एक दम बीन हम जब आठ को तो आट केया है तो आप देखेंगे कि कहीं नालेगी कि हमारी डिफेरिंस होता है वो डिजॉल हो कई बार मैंने देखा कि हम किसी टीम वर्क के लिए गए और हमने स्टार्ट किया और स्टार्टिंग में हमने कुछ गुरु पूजा चैन्ट कर लिया और हम डियलाइज करते हैं कि 5-10 मिनिट्स में पूरा गुरूप का एनर्जी वह कॉंशिसनेस एक हो जाता है और अल्टिमेंटली फिर वो गुरूप को बहुत अच्छा हो जाता है तो यह दो तीन चीजों को अगर हम ध्यान दे तो हम बहुत एफेक्टिवली एक टीम को पार्ट बन भी सकते और एक टीम को लेड़ भी कर सकते हैं आपको सवाल है प्लीज पूझा जाता हूं कि अगर हम बहुत शिदत से चाहते कि कोई आर्ट ओफ लिविंग का कोर्स करें और मतलब बहुत दिल से हमारी बहुत स्ट्रॉंग एक मतलब इच्छा है कि वह इस बात पर आजाए फिर उनका वाटेवर सो अगर वो हमें अभी इसवक्त इग्णोर कर रहा है या ओके-ओके लाइक हां ठीक है सुन लेते हैं बट यह नोट लाइक एग्जाक्ली इन्रॉलिंग फॉर पॉर्श और सम्थिंग लगता है तो ऐसे केस में क्या हमारी दिल से क्योई प्रार्थना या हमने जो उनको अप्रोच किया यह बात ड तो जब मैं उसमें क्रिया करती थी सच्छंग में जाती थी तो दे यूस्टो में इक फन अफ मी नो हम लोग उसमें 17-18 यहर्स के एं भी उस्टो फो क्रिया एं फॉलॉप सब मजाप उडाते थे कि क्या तुम लोगी आट उप लिगिंग करते हो और क्या तुम लोगी सब करते हो किसी बाबा के चक्कर पर पढ़ गए हो उनको तब पता नहीं था और अब वही सेम लोग वही सेम फ्रेंग्स मेरे भूम फिरकर के मेरे पास आते हैं और वो मुझे पूछते हैं कि पुझा we also want to learn this technique, we also want to experience meditation in life, ऐसा भी होता है और कई बार ऐसा हुआ था कि पहले मै कुछ लोगों को मैंने बहुत दिल से चाहा था कि मेरे यह बहुत फ्रेंग्स हैं या मेरे नियर वांस हैं I want them to do the course and 8 साल, 10 साल में उनके पीछे लगे रगे हर कोर्स के पहले उनको call करना, उनको message करना कि अभी course हो रहा है कर लो, कर लो, कर लो, but they never did the course you know but I always kept my intention strong and wish the best that I just pray and wish कि कभी ना कभी वो करने and now specially पिछले दो साल की जो लॉक्डाउं मेरा जो डाइरी था जिसमें मैंने एक लिस्ट बनाया था all the people whom I want to do the course and जोनों ने अवितक नहीं किया उसमें से आधा से जाधे नेम्स में टिक आ चुक है you won't believe versus COVID में maximum लोगों ने online में कोड़ से चाहें ना कि कोई genuinely जोड़े यहां पे और आय तो वो जरूर आते है it is just a matter of time सबीजी I would say everyone has their own time जब करने अगर अब खुद के लाइफ में भी देखेंगे तो हमने डिसाइड ने किया था कि हम कब इस पाथ में आएंगे और हम कब जूड़ेंगे हमें पता भी ने था पर आज हम यहां पे हैं तो हर किसी की जरूरी लिखी होई होती है सब्सक्राइब करेंगे तो फिर्फिरिंस में तो मैंने थिखाए कि इस वाइप जिस वर्ट पे उनका होगा न जुड़ने का वो जूड़ जानी वी एक चीज वहां एक जब हम इस पाथ में होते हैं तो वी आल्वेश सी और वी आलवेश सीक फोर क्रिपा कि मेरे उपार क्रिपा होनी ही चाहिए सो सम्टाइमस इट हैपन्स लाइक कि बाकी लोगों को कि लाइफ में बहुत अचीव हो रहा है हमारा फेज अच्छा नहीं चल रहा है वी स्टाट डाव्टेग तो इन दैट टाइम वाट शुड़ दी आर माइंडसेट कि इस पाथ में जो सबसे बड़ा स्ट्रेंथ है ना हमारे पास या जो सेवियर है हमारी लिए वो है फेथ है ना श्रद्धा और ये वन आप दो वेल्थ है जो इक डिबूटी के पास हो सकते हैं तो जिनके फेथ बहुत स्ट्रॉंग होता है ना उनके उपर क्रिपा के कभी कमी नहीं मत थी कहते है कि क्रिपा आप पर हर वक्त बरस व्हकु आप व्हक्त जिए लेकर खिशनुघ तो उसमें कभी पानी itt तो ग्रेस हमारे पास every moment है, it is only a matter of realizing and many times हम खुद ही अपनी जीवन में अपनी परिशानियों में से उलज जाते हैं, अपनी माइंड में इतने एंटांगल हो जाते हैं, if you don't realize every moment anyways we are experiencing it, आज अगर हम सभी session में हैं, तो कहीं ना कहीं हमने अपनी जीवन में बहुत क्रिपा कहीं हम बूल जाते हैं उस चीज को, जिसे कहते हैं कि एक पत्थर को जब हम बहुत घसते हैं, बहुत रगडाई करते हैं तो बहुत पॉलिश करने के बाद वो diamond बनता है, तब उसमें चमक आते हैं, तो dust उसमें accumulate होता है पर वो बहुत temporary time के बहुत तो हमारे मन में जो doubt भी कि बैदर मेरा काम होबा की नहीं, मेरे उपर Guru कृपा है की नहीं, है न, गुरू की दृष्टी है की नहीं, तो ये doubts भी जो आते हैं, वो पुछ टैन के लिए आ की cover जुरूर कर देते हैं हमें, हमारे मन को, पर उसकी बाद पर दुरे-देरे हट भी जाते हैं, वित रेगु That is like being in our shell, being in our comfort zone, जैसे कि हम कोई काम कर रहे हैं, जिसमें हमें बहुत comfortable है, वो हम टीम में आराम से करते हैं, और जो काम थोड़ा सा tough हुआ, मानलो में सेवा की बात करो, तो सेवा में कुछ ऐसे काम होते हैं, जो स्टेज के होते हैं, वहां पे तो बहुत अच्छा लगता है जो काम होते हैं, जो पार्किंग के होते हैं, उस पे लगता है कि मुझे ना भेजे क्योई, मुझे वो टोक ना दे, कि जाओ पार्किंग पे जाके देखो, सेवा करो, सब का वो करो, because there are different सेवा and all, and it happens to me also, I will be very honest, इस mindset को कैसे निकालू, मैं जिस समझ नहीं आता, because somewhere or the other, ए गुरुदेव से मिले आगे रहे, एक्तम जो चीज़, एक्चुल में जहां पर मैं दिखू, वहां पर, but एक feeling में उससे बहुत बार निकलना चाहें, लेकिन इक बिकम्स रेजिस्टेंस, with me and so many people also. Yes. So, यह अभी हम बात कर रहे था था थोड़ देरी पहले जो fame है, जो recognition है, जो हम चाहते हैं, जो हम चाहते हैं, जो हम लोगों से चाहते हैं, यह बहुत natural human tendency है, यह basic tendency है कि हम को छोटा सभी काम करें, तो हम चाहते हैं कि लोग हमें रेकोगनाइस करें, और फिर उस चीज़ क आदत लग जाती है कि आप हमेशा चाहेंगे कि आप एक तम फ्रंट में रहें, तो मैं एक बार इंसिदेंट शेयर करती हूं, एक बार रार के लाब में अपने प्रोजेक्त लिया था, और यह लीडिंग अच्छे से बात करेंगे, तो मैंने बहुत काम किया तो थोड़ा सा वो आगया कि आरे मैंने लीड करके इतना कुछ किया है, इतना काम किया, इतना सेवा किया, इस बार तो मैं गुरुदेव के पास जाओंगी, तो यह बेरी हैपी, तो मुझे तम अच्छे से बात करेंगे, मैं एक खुशी-कुशी, तो next, when I went to the ashram, so I was like very high, you know, कि अप तो I will be very happy with my work, I've done so much Seva, and then I went in front of him, and Gurudev literally ignored me, उन्होने मुझे इतना बुरे तरीकी से इग्नार किया, as if मैं खडी ही नहीं, so I'm looking at him, I'm smiling, I'm waiting कि वो मुझे कुछ बोलेंगे, कुछ अप्रिशे करेंगे, कुछ बोलेंगे, कुछ बोलेंगे, कुछ बोलेंगे, कुछ बोलेंगे, कुछ अप्रिशेट ही नहीं करने है, यह ऐसे कैसे हो गया, फिर कुछ दिन में आश्रम में थी, फिर उसके बाद एक दिन, Gurudev Satsang में भोलता है, कि तुम्हें क्या लगता है, कि करने वाले तुम हो, कर तो कोई और ही रहा है, बस तुम वहाँ पर हो, you know, that was a moment I realized, कि मैं हमारे इजाजद के बिना तो एक पता भी नहीं हिल सकता, you know, that was the time I realized, my ego was just shaken, you know, मैं कहाँ अपने दिवां में सोच रही थी, कि, you know, हमारे साथ ही होता है, हमें इतना कर दिये हैं, हमें स्टेज पे रहना है, हमें फ्रेंट पे रहना है, हमें फ्रेंट पे रहना है, but we don't realize कि वो हम है ही नहीं जो कर रहे हैं, so when we start becoming aware of the fact that we are just a part of the process, it is just happening through us, we are not the doer, you know, तब ये जो क्रेविंग होता है, कि हमें लोग रिपनाईस करें, या वो करें, अप्रेशेट करें, पिर वो देरे देरे के हर जाता है, and this maturity comes, you know, when you are sincerely associated, जब आप कंटिनु कर रहे हैं, आप इस हैं तो ये maturity आपको आजाता है, अज मुझे भी अपने past experiences से अब समझ आये कि हाँ, ऐसा है, I was not the one who was doing it, it was Gurudev was doing it, तो ये होता है, happens with each one of us. भी मैं एक इंसिदेंट शेर करना चाहोंगा, and I was that time in Bangalore ashram, and Gurudev ने तब एक बात पोली थी, कि जो किछन सेवा कर रहा है है, means it was the next day of Navaratri, Navaratri कदमीन चंडी हो मां के next day, वो बोल रहे थे कि ये कल रात के means yesterday night के भी मतलब एक पहले से वो शाम का टाइम था तो उन्हें बोला yesterday night दो बज़े से इन लोग लड़ू बना रहे मतलब मैं ऐसा एक मोमेंट था मेरे लिए कि इतनी अनलजी आई कहा से इतना continue काम करने के जनरली लोगों को सोना होता है बाकी सारी चीज़े करनी होते है लेकि जब एक वो अनलजी बन जाती है तो पूरे गपूरा ताइम वो पता भी नहीं चलता कब कट जाता है ये एक अलग अगी जोन में चले जाते है शुक्षाद में जाते है या बूस्भाम फॉर में की कैसे अभरी खुर्व लग प्रेंट इनक जुदेर बैंगलोर आश्रम में गुरुदेग आलवीज गोस्टु देचिन बिकॉस किचिन में जो लूंग सेवा करते हैं वो कभी इवेंट को अटेंड नहीं कर पाते हैं बाकी सब तो प्रोग्रम एंजय करके अटेंड कर लेते हैं किचिन सेवा वाले हमेशा बिजी रहते हैं सबके लिए प्रसाद पनाने में वो किचन में रह जाते हैं सब्सक्राइब करें अगर सबके सब इवेंट करने आ जाए तो बाकी पीछे का बैकेंड का काम कॉन करें अगरे लोग है जो ओन्लाइन देख रहे कभी उन्होंने कुछ थे थिक्राइब अगरे बैंगलोर आश्रम जरूर विजिट करें जब गुरुदेव हो इस्पेशली उस टाइन वैसे भी कोई आश्रम आप विजिट करेंगे तो आप देखेंगे जब कोई इवेंट हो रहा हो एक हर कोई एक दुसरे की हेल्प करता है जब बहुत दिन हो गए लोगों को भी अब लोग भी मिस कर रहे है दिदी क्या बोले अब गुरुदेव बहुत दिन से फार इंड में है पता नहीं को भाएंगे बस अब गुरुदेव August 1st week में आश्रम आई जैंगे August 1st 2 weeks में बहुत सारे प्रोग्रम्स है गुरुदेव के प्रेसेंस में Blessing Kors, Advanced Kors, बहुत कुछ है So we can all visit Bangalore Ashram in the month of August together आपका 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 अश्रम में वेडिया बताइए थोड़ा बताये क्या एक्सपिरियंस था आपका आपका अश्रम में सेवा करने का यहां पे जाकर आपका एनरजी में क्या फरका है सब्टोश जी बहुत अभीतक अभीत अभीत अब तक अभीत अब तो मैं सर्विस कर रहा हु लेगन तब मैं सर्विस में नहीं था लेकिन उदीन मेरे लिए golden day थे भया हर एक आदमे ने एक मेना दो मेने के लिए जरूर जाना चाहिए जिंदगी में ज़िए टाइम मिलता है क्योंकि बात में टाइम मिलेगा नहीं मिलेगा पता नहीं भया wonderful wonderful Santoshji thank you so much दीदी आप कुछ कहना चाहोगे इस नहीं about Seva in the ashram yes I would like to share an incident अभी हम जो संग्षक्ति कल्योगे का बात कर रहे थे group energy का तो जैसे हम बहुत कुछ डिस्कस कर रहे थे session में कि group energy से कैसे फर्क पड़ता है तो मुझे याद आया 2012 International Yoga Day June तो हमने Art of Living Calcutta के तरफ से बहुत बड़ा International Yoga Day का event रखा था and हमने 108 Surya Namaskar का चालेंज रखा था तो हम बहुत सारे पार्क में एंड स्टेडियम में लाइफ कंड़क्त कर वाने वाने थे ठीक है तो हम लोग काई टीम था वॉलिंटियर्स का अच्छा तब तक क्या था कि वी वर नॉट वरी रेगुलर योगा प्राक्टिशनर्स कि हम एक साथ इतने राउंड सूरे नमस्कार कर लें तो अच्छा तो हमें करना ही था बट वी वर अच्छा तो पीपल जिनको स्टेज में और प्लाटफॉम में देमॉंस्ट्रेट भी करना था तो फॉर अस दूइंग एक राउंड वी बिग चालेंज अलॉंग विद ओर्गनाइजिंग एवेंट ठीक है तो हमने सुचे कि हम प्राक्टिस टार्ट करते है तो हम लोग प्राक्टिस टार्ट करने लगे तो हम लोग अकेले-अकेले कर रहे थे अपने अपने घर में तो वी उस्टो डिस्कॉस पर शान को कि याज तुमने कितने राउंड किये तो 20, 30, maximum 40 राउंड तक हम अकेले कर पा हुए तो हम लोगों को कैसे बोलेंगे करने के लिए योगा डे के तरह तो वी डिसाइड़ कि लेट इस डू इन अग्रूप तो हम फिर्स्टे मिले हम सारे बॉलटेर्स एंड बीडिट टुगेदर तो जब पहले विए हम लोग साथ में किये तो हमने करीबन 52 राउंड यानि कि हाप सेट एक साथ अधर स्ट्रेश कर लिया तो वी वर वरी हैपी कि अधर अखेले तो हम से 20 30 कर पारे थे साथ में अमने 52 राउंड कर लिया तो वह एक वीग हमने रोज प्रैक्टिस किया शूर्य नमस्कार कर लिया और इतना एफर्टलेस था वो पूरा प्रैक्टिस पता हमें पता ही नहीं साथ अकेले जहां इतना एफर्ट इतना पोरिंग लगता था ग्रूप में अप्रसेस बिकांग बिकेम सो फंफिल्ड यू अम बात इगर थे थे सुपे से कि शांग को जाना है सबसे मिलना है नहीं साथ में करना है और थेन चार दिन करने के बार वी दिट 108 रांट सूर्य न में इवेंट जिसन योगा दे था यू ओंट बिलीव वहावें माक्सिमम लोग वो थे जो बहुत रगुलरी योगा ने करते थे शायगो फॉर्स तैम करे भी थे सूर्य नमस्कार मोस्त अब बें अरूंट 75-80% of the people that day did 108 rounds of सूर्य नमस्कार because we had given participation certificates जिन्होंने भी किया थे and we were not prepared कि इतने लोग कर लेंगे but the group energy was so high कि इतने सारे लोग साथ में कर लिए नो that was the time when I realized कि अखेले कोई भी चीज बहुत बड़ा लगता है कोई भी टार्गेट या हमारा गोल होता है ना को कई बार हमें बहुत बड़ा लगता है बहुत बढ़ा लगता है बहुत दिसकल लगता है पट इक ग्रूप अगर साथ में होता है ना तो उसके एनरजी से हम इसली उस चीज़ करने को एंड और सेंस अव सेलिबरेशन वह वन वी कमें कभी लगा ही ने कि हम इतना तारिंग कुछ कर रहे हैं या इसे हमको इतना महनत करना पड़ा है लो वी वर चिसलीबरेटिंग दा मुमें दूइंग टोइट तोगेधर तो इस अप छोटी चोटी हैं जो एक लीस्ट हमें आट उफ लिविंग में बहुत नैचुरेटली और बहुत इसली मिल जाते हैं हमारी इतने भी प्रोग्राम्स होते हैं आप दिखेंगे पर इसमें जोड़के रहने से हमें यह चीज़े बहुत अच्छे से एक्स्पीरिंस हो जाती हैं तो मेरा टेक बहुत अलिए टेकर बहुत आज गुच्छलोगों कुछ पश्षटन है, तो आप अन्मिट कर पूछ लागते हैं लिज़ ? अभिशेग जी I'm sorry, Puja ji can you just tell me Wen will Guru Dev be in the ashram? for how long he will be there ? So August 7 to August 3rd and 4th probably he will be 15th he's there, for sure 4 to 50th August again he will go back to some other place then he will be going outside India oh so between 4th and 15th we can reach and have his darshan yes yes we are having a lot of programs at the ashram that time thank you only if there is grace only we will be able to have his darshan since many days I have been wishing to have his darshan but it has not been fulfilled I hope so you know I am sorry to interrupt I will say it is not just about the grace it is also about the intensity if your intention is very strong Gurudev will be with you I will just very quickly share in 2019 I gave Bangalore ashram advanced course and this is a North East special advanced course which all people came from North East state and most of them first time came to Bangalore ashram okay so course we were in silence and at that time Bangalore ashram there were a lot of programs running in Bangalore ashram so Gurudev did not come to our course in one session and these people were eagerly waiting you know they were very eagerly waiting to meet Gurudev they all came from their state with a lot of gifts you know with a lot of love with a lot of belongingness they wanted to meet so our 4 days course complete and we just came out of silence you know and our teacher just opening after our silence opened our teacher tells us you know there is a surprise for your group aapki group be itna strong sankarpia intention tha to meet Gurudev we don't know how Gurudev has just called and aapki badge ka special darshan hai at Badri Vishana so we were 120 people in that advanced course and you can imagine and you are getting to know that you are getting life darshan of Gurudev and then we went there it was just our course participants there at Badri Vishana and Gurudev ne itna samayi diya he ke ke paas rukki you know koi unko hug kar raha hai koi unko gift dhe raha hai koi shawl pehna raha hai itna time unho ne diya na har kisi ko har koi itna content tha us darshan se ki I mean woh pura group ka ek toho hum bolte hai na ki group energy ka hama baat kare so woh group ka hi pura itna zahada strong intensity tha to meet Gurudev that he had to call us so unke paas koi option hini lehta so if your intention is very strong to meet him you know you just have that sankalpa and that desire he will call you anywhere anytime ap usme mach jahye ga he will call you and meet him that's my guarantee thank you for the wonderful wonderful answer there you satisfied me like to such an extent I have no words to express thank you so much it's everything is here agar aapka intention strong hai na to Gurudev ko bhi anna padta hai aapke saaf yeah yeah absolutely beautiful very well explained thank you you're really blessed wonderful manjula didi manjula didi aapka maai korn hai aapka kuch kehna tha abhi toh jula hai kaatna hai august me na haa kaatna kya hai woh bhi khushi khushi satsangh mein khushi intadaar bhi khushi sa yes the intensity of longing that you have the more pleasant is your experience so this weight is again very special you know you are all so eagerly waiting for him when will he be back so this is also a very special experience in itself aapka sabi ko kaun ga jolok dekh rahe aaphi jayse jolok bhaar se dekh rahe woh woha pere wait ki jolok india woha india india aapka jolok chanse bant pardtah hai bhout saare courses do rye us time me ashram hai aap luk zarul time nikaal liya or gurudev ka darshan milah jayse kuch dyn pahle he mne darshan matras to aap please plan banay plan banay to kuch ho ga and joh bhi luk dhe dhidhi samir ji kuch kuch kya raha ha pooja ji ki e bata pere mene notice kari hai kari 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 sunuvat se leke ab tuk unke chahre pere smile woh itni smile kya humare art of living ki trademark smile mne bilkul devotee andr se blossom ho tata na to woh sahih mne face pere mnye dhik raha aap pooja ji kari kari aap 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 jai kari thank you thank you thank you much very nice wonderful so mein sabhi ko ye hi kahun gha ki ye joh session tha joh puja didi mingga it was like a blessing for devotees kyunki hum loog yab sang me rete to hum kya kya nahi kiya ha aap koh pata hai joh loog sang me nahi hai ye session un sab tak pauncha diji joh joh loog abhi dek ra ta ki wubhi inspire ho ja this session was really very inspiring and it was like hum ek raastah mil gaya hai session ke baad to let's that's the main thing and joh loog pehli baar aap ke paas koji acha kuch aasa nahi a sun kaut kar liya subscribe kari satwa talks ke sun me joh joh kari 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 sakti aap satwa talks ko like 9 waj ke 10 minutes joh baki musse zoom me connect ho nha kari sakti har video ke n bar ho ta hi to aap kari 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 jah kari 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 आप कहना चाहोगे मैं बस यह कहना चाहोगे सबको कि हम सब बहुत fortunate है कि हमें इतना अच्छा group मिला है यहां पे जो हमें हर आस्पेक में blossom करने में help कर रहे हमारे पस साधना के लिए पी group है, सथसंग के लिए भी group है सेवा प्रोजेक्स करने के लिए भी group है, तो हमारा पूरा blossoming होने का यहां पे हमारे पास एक group हमें मिला है और हमारे साथ गुरुदेव शिशी रवी शंकर जी है, जिनके presence में ऐसे भी हमारे चीजे इतनी effortless हो जाती है, हमारी इतनी सुदर हो जाती है तो इस group को आप appreciate करें और group के साथ connected रहें, आप हो सकता है ऐसे moments आएंगे कि आप disconnect भी हो जाएंगे कभी आपका मन नहीं होगा पर आप देखेंगे कोई ना कोई उस group में आपको ढूण के पकड़ के वापस ले ही आए तो मेरे साथ भी ऐसा होता था कि कई बार मुझे मन नहीं करता था लेकिन कोई टीचर, कोई वॉलंटियर का फोन आ गया और उन्हें बोला नहीं चलो और उस चकर में फिर वापस connect हो तो ऐसा ही ग्रूप हमारे पस है तो हम कभी डिसकनेक्ट पुरा हो ही में से कहीना कहीं से हम वापस जोड़ी जाएंगे और गुरुदेव बेक्षार करते ही है कि वो कैसे भी कर कि हमें वापस ले ही अन्हें इस पदी I will wish all the best to everyone I know let's stay connected आपको कभी भी किसी भी चीज़ के जरुवत हो विषेग जी है हम है हमारे ही पूरा आट-फलिविग फैंली है एक दूसरे के लिए help करने के लिए so we can all reach out to everyone and do some good work for the society and blossom in our lives thank you everyone जयर गुरुदे जयर गुरुदे जयर गुरुदे